तो दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हम टीवी देख रहे होते हैं और अचानक से हमारा free dish का सेटअप बॉक्स ऑफ हो जाता है और जब हम उसे ऑन करते हैं तो वह ऑन नहीं होता है। तो दोस्तों ठीक इसी प्रकार से ये जो सेटअप बॉक्स आप देख रहे हैं यह ऑफ हो चुका है, ऑन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों इस video में मैं आप लोगों को यही बताने वाला हूं कि अगर आपका सेटअप बॉक्स ऑफ हो जाता है, ऑन नहीं हो रहा है, तो इसके पीछे क्या कारण होता है, इसे आप घर पर ही आसानी से कैसे ठीक कर सकते हैं, कंप्लीट आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए तो वीडियो स्टार्ट करते हैं फटाक से। तो दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हैं यह dth का सेटअप बॉक्स है, या ऑन नहीं हो रहा। तो चलिए सबसे पहले हम आपको इसका टेस्टिंग करके दिखाते हैं। तो हम यहाँ पर सीरीज बोर्ड ले लिए हैं, आप देख सकते हैं हमारा सीरीज बोर्ड तैयार है। अब हम क्या करेंगे, इसको सप्लाई देंगे और देखेंगे कि इसमें क्या कंडीशन आ रहा है। तो हमने सप्लाई दे दिया है। अब क्या करेंगे, इसका जो ऑन ऑफ बटन है उसे ऑन करते हैं यहाँ पर। तो हमने यहाँ पर ऑन कर दिया है, बट इसका लाइट जल नहीं रहा है, यानी कि यह ऑन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों ऑन ना होने के पीछे क्या-क्या कारण होता है उसे हम आपको बताएंगे और कैसे ठीक करना है उसे भी आपको बताएंगे। तो हमने इसका जो ढक्कन था उसे ओपन कर दिए। अब दोस्तों इसका जो प्रॉब्लम है ना, इसका power supply से ही है। लेकिन दोस्तों आपको power supply को ख़राब समझने से पहले आपको दो चीज़ें चेक करना होगा। पहला इसका सप्लाई वायर और इसका दूसरा इसका जो ऑन ऑफ ये वाला स्विच, ठीक है, ये भी ख़राब हो सकता है जिस कारण सप्लाई नहीं जाएगा और हमारा सेटअप बॉक्स ऑन नहीं होगा। तो इसके लिए आपको मल्टीमीटर लेना है और कंटिन्यू मोड पर सेट कर देना है और आपको दोनों तरफ से इसको सीरीज में चेक करना है। एक प्रॉप को एक टर्मिनल में रखना है और दूसरे प्रॉप को जो अंतिम सिरा यहाँ पर सप्लाई में लगा वहाँ पर चेक करना है। तो यहाँ पर कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी कि सप्लाई वायर का एक वायर सही है। अब दूसरे वायर को चेक करते हैं तो यहाँ पर भी कंटिन्यूटी बता रहा है, यानी कि सप्लाई वायर है उसका दोनों वायर सही है, ठीक है, इसमें सप्लाई जा रहा है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इसका ऑन ऑफ स्विच है उसे यहाँ पर दोनों टर्मिनल में रख के यहाँ पर चेक करेंगे इसको ऑन करके, ठीक है। तो यहाँ पर भी कंटिन्यूटी बता रहा है, इसका मतलब यह है कि हमारा जो ऑन ऑफ स्विच है वह करंट को पास कर रहा है, यानी कि सही है। अब यहाँ पर हमने दोनों चीज़ों को चेक कर लिया है, दोनों सही है। तो अब हम समझेंगे कि इसका जो प्रॉब्लम है ना दोस्तों, वह इसके power supply में है। तो दोस्तों power supply में क्या प्रॉब्लम है मैं आपको बताऊंगा कि ये जो power supply होता है वह तीन दशमलव तीन वोल्ट से ही ऑन होता है। तो इस जाहिर सी बात इसमें तीन दशमलव तीन वोल्ट नहीं आ रहा है, जिस कारण से हमारा सेटअप बॉक्स ऑन नहीं हो रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ कि तीन दशमलव तीन वोल्ट क्यों नहीं आ रहा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये कैपेसिटर लगा हुआ तीन एक हज़ार यू एफ दस वोल्ट का ये कैपेसिटर दोस्तों यहाँ पर फूल फूला हुआ हमें देखने को मिल रहा है। और दोस्तों ये जो कैपेसिटर होता है ना, या मेन कैपेसिटर होता है जिस कारण से जो सभी वोल्टेज को मेंटेन करता है, ठीक है। और इसके अलावा दोस्तों ये भी हो सकता है कि इसका power supply का फ्यूज़ ख़राब हो चुका हो, इसे आप चेक कर लें कंटिन्यू मोड में। और इसका जो ये वाला ट्रांसफार्मर होता है ये भी ख़राब हो सकता है। यहाँ पर इसका ब्रिज रेक्टिफायर डायोड लगा हुआ है, ये भी ख़राब हो सकता है। लेकिन दोस्तों ये तब ख़राब होता है जब यह शॉर्ट सर्किट होता है, आईसी शॉर्ट हो जाता है तब ऐसा कुछ होता है। मगर इसमें कुछ ऐसा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिल रहा है। जब इसमें शॉर्ट सर्किट होता है तो यहाँ पर जला हुआ देखने को मिल जाता है, क्योंकि हमें यहाँ पर प्रॉब्लम देखने को साफ साफ मिल रहा है, इसका जो कैपेसिटर वह फटा हुआ है। तो हम क्या करेंगे, इस सप्लाई को पहले यहाँ से बाहर निकालेंगे, ठीक है।
तो हमने यहाँ पर बाहर निकाल लिया। अब देख सकते हैं यहाँ पर जो 10 वोल्ट एक हज़ार यूएफ का कैपेसिटर वो ऊपर उठ चुका है। इसका रबड़ साफ साफ देखने को दिख रहा है, आप देख सकते हैं, क्योंकि यह खराब हो चुका है। दोस्तों ये जो कैपेसिटर होता है वह सारे वोल्ट जैसे कि 12 वोल्ट, 24 वोल्ट, 5 वोल्ट और 3.3 वोल्ट को यहाँ पर मेंटेन करके रखता है। तो आपको क्या करना है, अगर आप इलेक्ट्रिकल का काम करते हैं तो आपके पास कोई दूसरा ख़राब power supply होगा, उसमें क्या आपको सेम वैल्यू का कैपेसिटर ले लेना है। तो हम यहाँ पर सेम वैल्यू का कैपेसिटर ले लेते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो आप किसी रिपेयरिंग शॉप जाकर दुकान वाले से मांग सकते हैं, किसी खराब power supply से आपको निकाल कर सेम वैल्यू का कैपेसिटर दे देगा, ठीक है। दो से चार रुपये पाँच रुपये में आपको दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर हमने निकाल लिए हैं, अब इसको लगाना है, ठीक है। लगाते समय भी आपको ध्यान में रखना है, सही से लगाना है। ये जो वाइट सिरा है वह माइनस का होता है और इस कैपेसिटर में भी वाइट सिरा है ना दोस्तों, यह माइनस का होता है। तो आपको वाइट वाइट को एक तरफ रखना है, यानी कि माइनस माइनस को एक तरफ रख कर ही लगाना है, आपको गलत नहीं लगाना है। अगर आप गलत डायरेक्शन में लगाएंगे तो आपका power supply काम नहीं करेगा। तो आपको सही डायरेक्शन में इस तरह से लगा लेना, ठीक है। तो हमने यहाँ पर इस कैपेसिटर को चेंज कर दिया है। अब दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, आपका जो सप्लाई वह ऑन हो जाएगा। आप चाहे तो इसका वोल्टेज डीसी आउटपुट वोल्टेज है उसे आप चेक कर सकते हैं मल्टीमीटर के थ्रू। तो दोस्तों हम क्या करेंगे, इसको यहाँ पर फिटिंग करेंगे और आपको ऑन करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हम इसको बटन को ऑन कर दिया है और हमारा set top box ऑन हो चुका है। तो दोस्तों फाइनली इस तरह से आप अपने घर पर बहुत ही आसान तरीके से अपने set top box का repair कर सकते हैं। तो चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।